Good morning students, welcome back to my channel Study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए UP Polytechnic Entrance Exam 2022 के लिए साइंस में Chemistry से रिलेटेड कुछ Most Important Questions लेकर आया हूँ। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाला हूँ, ये सभी क्वेश्चंस आपके एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Most Important Questions हैं। और आप सभी स्टूडेंट्स मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि मेरे आंसर बताने से पहले आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर्स अपने आप करेक्ट कर लिए थे, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे क्या दिया है। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि निम्नलिखित में से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक अन्य नाम और कौन सा है। चार ऑप्शंस आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है क्लोरिक अम्ल, ऑप्शन बी गैलिक अम्ल, ऑप्शन सी पिक्रिक अम्ल और ऑप्शन डी दिया है म्यूरिएटिक अम्ल। और इससे पहले भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कई बार कराया हुआ है। क्वेश्चन ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी म्यूरिएटिक अम्ल। ध्यान रखिएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को हम म्यूरिएटिक अम्ल के नाम से भी जानते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक अन्य नाम और कौन सा है, तो म्यूरिएटिक अम्ल है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए म्यूरिएटिक अम्ल, इसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? म्यूरिएटिक एसिड बोलते हैं। मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ, M U R I A T I C, muriatic acid, ध्यान रखिएगा। और देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है एच सी एल। देखिए आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि म्यूरिएटिक एसिड का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, तो आप आंसर में क्या बोलेंगे? एच सी एल ही होता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को ही हम म्यूरिएटिक अम्ल के नाम से जानते हैं। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि म्यूरिएटिक एसिड का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलेंगे एच सी एल होता है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को ही हम म्यूरिएटिक अम्ल के नाम से या म्यूरिएटिक एसिड के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। सो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब चलिए इसके बाद देखते हैं next question, question number second क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि निम्नलिखित में से हाइड्रोजन गैस की खोज किसने की थी? चार ऑप्शंस आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। ऑप्शन ए दिया है विलियम रैमसे ने, ऑप्शन बी दिया है जोसेफ जॉन थॉम्सन ने, ऑप्शन सी दिया है शीले ने, ऑप्शन डी दिया है हेनरी कैवेंडिश ने। सो क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, इससे पहले भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कई बार सॉल्व कराया हुआ है। देखिए, मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को पहले भी कई बार बताया है कि मैंने आप लोगों का मैक्सिमम सिलेबस पहले ही कंप्लीट करवा दिया है। आप चैनल पर जाइएगा, 2022 की फिजिक्स की, केमिस्ट्री की और मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी, सभी चैप्टर्स की वीडियोस आपको मिल जाएंगी जो चैप्टर्स मैंने अभी तक आपको पढ़ाए हुए हैं। सो क्वेश्चन नंबर सेकेंड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हेनरी कैवेंडिश ने, ध्यान रखिएगा। यानी निम्नलिखित में से हाइड्रोजन गैस की खोज किसने की थी? तो ये की थी हेनरी कैवेंडिश ने। अब देखिए, यहां से आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है और ये क्वेश्चन आपका फिजिक्स से रिलेटेड होता है। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा आपसे कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का मान किसने ज्ञात किया था? कैपिटल जी से मतलब हमारा किससे होता है? सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक से होता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का मान किसने ज्ञात किया था? तो कैपिटल जी का मान ज्ञात किया था हेनरी कैवेंडिश ने। ये भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराया हुआ है। और कैपिटल जी का मान होता कितना है? तो कैपिटल जी का मान होता है six point six seven into ten raise to the power minus eleven, six point six seven into ten raise to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर यानी किलोग्राम स्क्वायर। ये आपको ध्यान रखना है। तो आपसे फिजिक्स में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का मान किसने ज्ञात किया था? तो कैपिटल जी का मान ज्ञात किया था हेनरी कैवेंडिश ने। और कैपिटल जी का मान होता क्या है? Six point six seven into ten raise to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। ये भी आपको ध्यान रखना है। और इस क्वेश्चन का आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस की खोज किसने की थी? हेनरी कैवेंडिश ने की थी। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और एक बात आप लोग और ध्यान रखिएगा, देखिए कैपिटल जी और स्मॉल जी में डिफरेंस होता है, ध्यान रखिएगा। कैपिटल जी से हमारा मतलब किससे होता है? सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक से होता है। और स्मॉल जी से हमारा मतलब किससे होता है? गुरुत्वीय त्वरण से होता है, ध्यान रखिएगा। स्मॉल जी का मान कितना होता है? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या फिर कहीं-कहीं आपको 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर भी इसका मान लिखा हुआ मिलता है, लेकिन 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ये स्मॉल जी का मान होता है, यानी गुरुत्वीय त्वरण का होता है। और कैपिटल जी जो होता है ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है और इसका मान होता है six point six seven into ten raise to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा हेनरी कैवेंडिश, ठीक है। अब चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है कि निम्नलिखित में से ग्लोबर सॉल्ट का रासायनिक सूत्र क्या होता है। चार ऑप्शंस आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे और इससे पहले मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कई बार कराया हुआ है। क्वेश्चन ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से ग्लोबर सॉल्ट का रासायनिक सूत्र क्या होता है। सो क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी N A two S O four dot ten H two O. ये आपको ध्यान रखना है। देखिए ग्लोबर सॉल्ट, इसको हम ग्लोबेराइट के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखिएगा। और जो ग्लोबेराइट है ये सोडियम का अयस्क होता है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्लोबेराइट का फॉर्मूला क्या होता है तो सेम यही होगा N A two S O four dot ten H two O. और जो ग्लोबेराइट है ये सोडियम का अयस्क होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए धातु और उनके अयस्क से रिलेटेड करीब मैंने दो से तीन वीडियोस बनाई हुई है, एक एक क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, सभी धातु और उनके अयस्क के बारे में बताया है, उनके फॉर्मूले बताए हुए हैं, तो वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और केमिकल फॉर्मूले के ऊपर तो मैंने अलग से वीडियो पहले से ही बनाई हुई है, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा N A two S O four dot ten H two O. Question को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब चलिए इसके बाद देखते हैं next question, question number four क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क होता है। ऑप्शन ए दिया है सोडियम का, ऑप्शन बी एल्यूमिनियम का, ऑप्शन सी लिथियम का और ऑप्शन डी दिया है सोडियम तथा एल्यूमिनियम दोनों का। सो क्वेश्चन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कई बार कराया हुआ है। तो निम्नलिखित में से क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क होता है?
तो ये होता है सोडियम तथा एल्यूमिनियम दोनों का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्रायोलाइट, इसका फॉर्मूला क्या होता है? N A three A L F six, ये इसका केमिकल फॉर्मूला होता है, ठीक है। रासायनिक सूत्र इसका यही होता है, N A three A L F six. अब देखिए यहाँ पे एन ए से मतलब सोडियम, ए एल से मतलब एल्यूमिनियम, तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा जो क्रायोलाइट है ना, ये सोडियम तथा एल्यूमिनियम दोनों का अयस्क होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और क्रायोलाइट का फॉर्मूला जरूर लर्न कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी आपका होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number five. So question number five आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से रक्त तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करने पर क्या प्राप्त होता है, ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए दिया है C O plus N two, option B C O plus H two, option C C H four plus C two H four plus C two H two और ऑप्शन डी दिया है C two H five S H. इससे पहले भी ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कई बार कराया हुआ है। देखिए, अगर आप लोगों ने अपना सिलेबस कंप्लीट किया होगा, जितना मैंने आपको पढ़ाया है उतना आपने पढ़ा होगा, तो आज की इस वीडियो में आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ पे गलत नहीं होने वाला, सभी क्वेश्चन के आंसर आप लोग कर पाएंगे। सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? C O plus H two होगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए C O plus H two, इसको हम किस नाम से जानते हैं? भाप अंगार गैस के नाम से। किस नाम से? भाप अंगार गैस के नाम से जानते हैं, या फिर आप इसे जल गैस भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? जल गैस। ये आपको ध्यान रखना, ये तो अभी मैंने आपको दो दिन पहले ही बताया हुआ था। तो देखिए, निम्नलिखित में से रक्त तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करने पर क्या प्राप्त होता है? भाप अंगार गैस, या फिर आप बोल सकते हैं जल गैस। भाप अंगार गैस को ही हम जल गैस के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। इसका formula C O plus H two होता है, या फिर आप बोल सकते हैं इसका संघटन C O plus H two होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए, यूपी Polytechnic Entrance Exam 2018 में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जल गैस का सूत्र क्या होता है, तो C O plus H two होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे वैसे ही लिखा है कि भाप प्रवाहित करने पर, तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा भाप अंगार गैस, लेकिन देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन में भाप अंगार गैस ये नहीं लिखा हुआ मिलेगा, नहीं तो ये क्वेश्चन आपके लिए इजी हो जाएगा, तुरंत आप बता देंगे भाप अंगार गैस। यहाँ पे आपको इसका फॉर्मूला लिखा हुआ मिलेगा, इसका संगठन लिखा हुआ मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। निम्नलिखित में से A R three D ten, four S two, four P two electronic विन्यास वाला तत्व होगा। ऑप्शन ए दिया है अधातु, ऑप्शन बी उपधातु, ऑप्शन सी दिया है धातु और ऑप्शन डी दिया है अक्रिय गैस। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। देखिए आपको यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले ही दे दिया गया है। अब इसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की हेल्प से हम यहाँ पे जो एलिमेंट है इसका एटॉमिक नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ए आर लिखा है, ए आर से मतलब किससे होता है? ए आर से मतलब होता है ऑर्गन से, और ऑर्गन का एटॉमिक नंबर होता है एटीन, अट्ठारह इसका परमाणु क्रमांक होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप ऑर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो आपको मिलेगा one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी सिक्स मिलेगा। ठीक है, आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लीजिए, दो, दो चार, छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह, और यहाँ पे परमाणु क्रमांक ऑर्गन का क्या होता है, अट्ठारह होता है। ध्यान रखिएगा, आप लोगों को मैंने एक रिलेशन बताया है कि परमाणु क्रमांक बराबर होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या के। अगर आपसे पूछा जाए कि ऑर्गन में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं तो आप बोलेंगे अट्ठारह है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लेंगे। देखिए ऑर्गन में कितने हैं, अट्ठारह हैं, और यहाँ पे इसके बाद देखिए थ्री डी टेन लिखा है तो अट्ठारह दस अट्ठाईस और दो तीस और दो बत्तीस, यानी जो एलिमेंट है इसका एटॉमिक नंबर क्या है, बत्तीस है। क्या है, बत्तीस है। तो यहाँ पे मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, एटॉमिक नंबर इसका क्या है, एटॉमिक नंबर जो एलिमेंट का है वो है थर्टी टू, और एटॉमिक नंबर बत्तीस ये होता किसका है, तो ये होता है जर्मेनियम का, जिसको हम जी ई से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे, जी ई से। जर्मेनियम का एटॉमिक नंबर होता है बत्तीस, और जर्मेनियम क्या है, ये एक उपधातु है यानी मेटलॉइड है, ये आपको ध्यान रखना है। जर्मेनियम क्या है, ये एक उपधातु है, ये आपको ध्यान रखना है। तो उपधातु कहाँ दिया है, ऑप्शन बी में दिया है। सो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे शॉर्ट मेथड से कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे ए आर लिखा है, ए आर से मतलब किससे होता है, ऑर्गन से। ऑर्गन का एटॉमिक नंबर 18 होता है, तो इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, 18 हो जाएंगे, तो 18 यहाँ पे हो गए, दस, यहाँ पे देखिए थ्री डी टेन लिखा है, दस, अट्ठारह, दस, अट्ठाईस, फिर इसके बाद दो तीस और दो बत्तीस, हमें एटॉमिक नंबर पता चल जाएगा, बत्तीस होता है। एटॉमिक नंबर बत्तीस हमें यहाँ पे मिल गया, जो एलिमेंट यहाँ पे दिया हुआ है इसका एटॉमिक नंबर बत्तीस हमें पता चल गया। किसका होता है? जर्मेनियम का होता है। और जर्मेनियम क्या है? ये एक उपधातु है। या फिर आप यहाँ पे ऑर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लीजिए, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लीजिए, दो दो चार छः चार दस, दो बारह छः अट्ठारह, फिर इसके बाद अट्ठारह दस अट्ठाईस, दो तीस और दो बत्तीस, फिर से हमें एटॉमिक नंबर बत्तीस मिलेगा। जर्मेनियम का होता है, जर्मेनियम उपधातु है। तो ऐसे भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, उपधातु यानी मेटलॉइड होगा, क्योंकि जो हमें यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया है ये किसका है? एटॉमिक नंबर 32 का है, जो कि जर्मेनियम का होता है। जर्मेनियम को जीई से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि उपधातु है यानी मेटलॉइड है, ये आपको ध्यान रखना है। तो एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, परमाणु क्रमांक एक से लेकर यानी एटॉमिक नंबर एक से लेकर के कम से कम 45 तक के एलिमेंट्स के नाम और एटॉमिक नंबर आपको याद होने चाहिए, नहीं तो फिर आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से रेड लेड का रासायनिक नाम क्या होता है? यूपी Polytechnic Entrance Exam 2014 में आया हुआ क्वेश्चन। ऑप्शन ए दिया है lead nitrate, option B triplumbic tetroxide, option C lead monoxide या फिर ऑप्शन डी लेड सल्फाइड। इससे पहले भी मैंने आपको ये क्वेश्चन कई बार कराया है। तो निम्नलिखित में से रेड लेड का रासायनिक नाम क्या होता है? ट्राइप्लम्बिक टेट्राऑक्साइड होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो रेड लेड है ना, इसको हम सिंदूर या फिर सीस सिंदूर के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? रेड लेड को हम सिंदूर या फिर सीस सिंदूर के नाम से भी जानते हैं। और रेड लेड इसका फॉर्मूला क्या होता है? P B three O four, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या होता है? P B three O four. आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सीस सिंदूर या फिर सिंदूर का फॉर्मूला क्या होता है? P B three O four, क्योंकि रेड लेड को ही हम सिंदूर या सीस सिंदूर के नाम से जानते हैं। और इसका यहाँ पे रासायनिक नाम यानी केमिकल नेम होता है ट्राइप्लम्बिक टेट्राऑक्साइड। फॉर्मूला आपके सामने यहाँ पे मैंने लिख दिया है, प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब इसके बाद देखते हैं next question, question number eight. Question number eight आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्वेश्चन यहाँ पे है कि प्रतिशतता के आधार पर यानी परसेंटेज के अकॉर्डिंग वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है? Option A oxygen, option B carbon dioxide, option C hydrogen या फिर ऑप्शन डी नाइट्रोजन। ध्यान रखिएगा यहाँ पे वायुमंडल में पूछा जा रहा है, यानी एटमॉस्फेयर में आपसे पूछा जा रहा है, इसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। प्रतिशतता के आधार पर यानी परसेंटेज के अकॉर्डिंग एटमॉस्फेयर में यानी वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है? सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी नाइट्रोजन। कितने परसेंट पाई जाती है एटमॉस्फेयर में? ये 78% पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आप अपनी अरिहंत की बुक में चेक करेंगे, अगर आप लोग अपनी प्रिपरेशन अरिहंत की बुक से कर रहे हैं तो उस बुक में एक क्वेश्चन इसी टाइप का दिया हुआ है, उसमें 80% बताया गया। कितना बताया गया है? 80% बताया गया है। तो दोनों तरीके से ध्यान रखिएगा, 78% और 80%। देखिए सही तो 78% है, लेकिन अरिहंत की बुक में 80% दिया है। अब जैसे मान लीजिए बुक से आपका क्वेश्चन आ गया तो आपको ऑप्शन में 80% भी लिखा हुआ मिल सकता है। देखिए 78 और 80% दोनों साथ में नहीं रहेगा, या आपको 78% ही देखने को मिलेगा या फिर 80% आपको देखने को मिलेगा, दोनों साथ में हो नहीं सकता। वैसे 78% होता है, ये आपका करेक्ट होगा, ध्यान रखिएगा। जो एटमॉस्फेयर में जो पाई जाती है नाइट्रोजन, इसकी मात्रा कितनी होती है? 78% होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि निम्नलिखित में से सल्फ्यूरस अम्ल यानी सल्फ्यूरस एसिड का रासायनिक सूत्र क्या होता है। देखिए यहाँ पे सल्फ्यूरस अम्ल लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। चार ऑप्शंस आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको करीब 3 से 4 बार पहले भी करवाया हुआ है और इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज होते हैं। सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 9, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा H two S O three, क्योंकि आपसे यहाँ पे सल्फ्यूरस अम्ल पूछा जा रहा है। देखिए इससे पहले जब मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया हुआ था, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन का आंसर क्या दिया था? एच टू एस ओ फोर दिया था। तो देखिए जो H two S O four है ये सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है, सल्फ्यूरस अम्ल का नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। सल्फ्यूरस अम्ल का जो फॉर्मूला होता है वो एच टू एस ओ थ्री होता है और जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है उसका formula H two S O four होता है। देखिए सल्फ्यूरिक और सल्फ्यूरस में अंतर है, यहाँ पे सल्फ्यूरस लिखा है ना कि सल्फ्यूरिक, ध्यान रखिएगा। तो सल्फ्यूरस अम्ल का formula H two S O three होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे सल्फ्यूरिक एसिड पूछा जाएगा तो आप H two S O four बोलेंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे question number ten, question number ten आपका दिया है कि निम्नलिखित में से प्रकाशिक यंत्र बनाने के लिए किस प्रकार का कांच प्रयुक्त होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सब लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा। ऑप्शन ए दिया फ्लिंट कांच, ऑप्शन बी पायरेक्स कांच, ऑप्शन सी मृदु कांच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से प्रकाशिक यंत्र बनाने के लिए किस प्रकार का कांच प्रयुक्त होता है? फ्लिंट कांच, यानी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number eleven. Question number eleven है कि निम्नलिखित में से किसे सफेद स्वर्ण यानी व्हाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता है? यह भी क्वेश्चन कई बार मैंने आपको कराया है। ऑप्शन ए है शुद्ध स्वर्ण को, ऑप्शन बी चांदी को, ऑप्शन सी पेट्रोलियम को, या ऑप्शन डी प्लेटिनम को। सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी यानी प्लेटिनम को। ये आपको ध्यान रखना है कि निम्नलिखित में से किसे सफेद स्वर्ण के नाम से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है प्लेटिनम को। ध्यान रखिएगा, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एंट्रेंस एग्जाम में। सफेद स्वर्ण व्हाइट गोल्ड, व्हाइट गोल्ड के नाम से किसको जाना जाता है? तो ये जाना जाता है प्लेटिनम को। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पेट्रोलियम आपका लिखा हुआ है। पेट्रोलियम को हम किस नाम से जानते हैं? पेट्रोलियम को हम द्रव सोना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? द्रव सोना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि द्रव सोना किसे बोला जाता है, तो पेट्रोलियम को बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पे सफेद स्वर्ण पूछा गया है, तो ये तो आपका होगा प्लेटिनम, यानी प्लेटिनम को हम व्हाइट गोल्ड के नाम से जानते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या दिया है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि निम्नलिखित में से अग्निशमन में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? Option A oxygen, option B carbon dioxide, option C carbon dioxide आपका ऑप्शन सी दिया, ऑप्शन बी आपका कार्बन मोनोऑक्साइड दिया हुआ है, और ऑप्शन डी आपका यहाँ पे हीलियम दिया गया है। तो जैसा कि आप लोगों ने ऑप्शन देख लिया होगा, क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से अग्निशमन में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑक्सीजन का, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर हीलियम का। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका होगा कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी। अग्निशमन मतलब आग बुझाने में, ध्यान रखिएगा, अग्निशमन से मतलब क्या होता है? आग बुझाने।
आग बुझाने में ये आपको ध्यान रखना है। तो अग्निशमन में यानी आग बुझाने में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड का। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो, आज की इस वीडियो में टोटल मैंने आप लोगों को 12 क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो, आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.